जय हिंद। आज हम लोग SSC MTS 2022 का सेट नंबर 15 को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। टोटल जो एग्जाम होता है आपका 48 सेट में ये एग्जाम है और हम इसके 15 नंबर सेट को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ पे इंपॉर्टेंट पीडीएफ होगा, इंपॉर्टेंट बुक्स के पीडीएफ होंगे और प्रीवियस ईयर पेपर वहाँ पे अपलोड किया गया है, आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर टेलीग्राम चैनल का लिंक ओपन नहीं हो रहा है तो आप उसके नाम को सर्च कीजिए और वहाँ से आपको मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन है, प्राचीन नीम राना बावड़ी राजस्थान के निम्नलिखित में से किस राज्य या जिले में स्थित है? तो यह हो जाएगा अलवर राज्य में, अलवर जिले में स्थित है। तो प्राचीन नीमराना बावड़ी राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? तो अलवर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर से देखिए, प्राचीन नीमराना बावड़ी राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित होता है? तो अलवर राज, अलवर जिले में स्थित है, अलवर। नेक्स्ट है, which of the following is the world's largest inland sea. सबसे बड़ा लार्जेस्ट इनलैंड सी कौन सा हो जाएगा? तो कैस्पियन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सबसे बड़ा जो आपका वर्ल्ड्स का लार्जेस्ट इनलैंड सी, इनलैंड सी कौन सा है? तो आपका कैस्पियन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कैस्पियन सी के जो आसपास के देश होते हैं उसको फॉर्मूला होता है, तारीख होता है, तारीख, टी आर आई के तारीख होता है, ठीक है। तुर्कमेनिस्तान हो गया, अजरबैजान हो गया, ये सब होते हैं। नेक्स्ट है, which of the following types of agriculture is known as jhum in Assam. तो झूम इन आसाम इसको क्या कहते हैं? तो इसको हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहते हैं। देखिए सिंपल सा कहने का मतलब है, जो भी है which type, which of the following types of agriculture, इनमें से कौन सा एग्रीकल्चर का प्रकार होता है जिसको हम झूम कहते हैं आसाम में। आसाम में झूम कहा जाता है किसको? तो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को झूम कहते हैं। और इसी को हम क्या कहते हैं? स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी कहते हैं। स्लैश एंड काटो और जलाओ एग्रीकल्चर, खेती, ठीक है। नेक्स्ट है, फील्ड हॉकी टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो हॉकी में जो है ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। फील्ड हॉकी टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ग्यारह हॉकी, हॉकी खिलाड़ी होते हैं। तो फील्ड हॉकी टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ग्यारह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक प्रसिद्ध भारतीय नृत्य निर्देशक कोरियोग्राफर थी? तो ये थी आपके सरोज खान, इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगी। तो निम्नलिखित में से कौन एक प्रसिद्ध भारतीय नृत्य निर्देशक कोरियोग्राफर थी? तो सरोज खान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, freedom in exile. Freedom in exile जो आपका दलाई लामा की आत्मकथा है। तो फ्रीडम इन एग्जाइल जो आपका किसकी आत्मकथा है? तो ये है आपका दलाई लामा की आत्मकथा है। फ्रीडम इन एग्जाइल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रीडम इन एग्जाइल जो है इसकी किसकी आत्मकथा है? तो दलाई लामा की आत्मकथा है फ्रीडम इन एग्जाइल। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 2015 में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के तहत शुरू किया गया था। तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 2015 में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के तहत शुरू किया गया था। ऑप्शन थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
कुतुबुद्दीन ऐबक ने निम्नलिखित में से किस राजवंश की स्थापना की थी? तो आपका गुलाम वंश हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने निम्नलिखित में से किस राजवंश की स्थापना की थी? तो गुलाम वंश था। गुलाम वंश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुलाम वंश को ही आपका मामलुक वंश कहते हैं, मामलुक वंश, और चाहे इलबारी डायनेस्टी, इलबारी वंश भी आपको गुलाम वंश को ही कहा जाता है। गुलाम वंश हो गया, मामलुक वंश हो गया, चाहे इलबारी डायनेस्टी हो गया, ये सारा का सारा हो गया आपका गुलाम वंश को ही कहा जाता है। किस ब्रिटिश गवर्नर ने बंगाल में द्वैध शासन व्यवस्था को समाप्त कर दिया था? तो वारेन हास्टिंग ने डुअल गवर्नमेंट को समाप्त कर दिया था बंगाल में। तो किस ब्रिटिश गवर्नर ने बंगाल में द्वैध शासन को समाप्त कर दिया था? तो वारेन हास्टिंग ने समाप्त कर दिया था द्वैध शासन को। किस राज्य के, किसी राज्य के राज्यपाल को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो किसी राज्य के राज्यपाल को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो राज्यपाल को नियुक्त कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं। नेक्स्ट है which which winds are also known by the name of roaring forty. तो रोरिंग फोर्टी को कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा वेस्टर्ली। इनको हम पश्चिमी हवाएं कहते हैं या चाहे फिर वेस्टर्ली विंड कहते हैं। इनको हम रोरिंग फोर्टी हो गया, फिर आपका, आपका देखिए हो गया रोरिंग फोर्टी हो गया, फिर आपका फ्यूरियस फिफ्टी हो गया, फ्यूरियस फिफ्टी हो गया, या फिर श्रिंकिंग सिक्सटी हो गया, श्रिंकिंग सिक्सटी हो गया आपका। ये सब का क्या है आपका पश्चिमी हवाएं हैं, वेस्टर्ली विंड्स हो जाएगा। रोरिंग फोर्टी, फिर आपका फ्यूरियस फिफ्टी और श्रिंकिंग सिक्सटी, यह आपका क्या है आपका स्क्रीमिंग सिक्सटी हो गया, आपका वेस्टर्ली विंड्स हो जाएगा। नेक्स्ट है दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक 2022 25 मार्च 2022 को लोकसभा में अमित शाह द्वारा पेश किया गया था। ठीक है, तो दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक 2022 मार्च सॉरी 2022 में 25 मार्च 2022 को लोकसभा में अमित शाह के द्वारा पेश किया गया था। नेक्स्ट है हस्तिनापुर का लौह कार्यान्वयन स्थल भारत के इनमें से किस वर्तमान राज्य में पाया जाता है? सिंपल सा कह कि हस्तिनापुर जो है आपका कि वर्तमान में किस राज्य में पाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में मिलता है हस्तिनापुर। हस्तिनापुर का बात करें तो कहाँ पे आता है? तो उत्तर प्रदेश में आता है। द्वारका का बात करें तो गुजरात में आता है। नेक्स्ट है the annual financial statement. Annual financial statement जो होता है show the receipt and payment of the government in the form of, किसके लिए? Contingency fund, public account and consolidated fund करा है। सिंपल सा कहने का मतलब है जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है इसको सिंपल फॉर्म में हम बजट कहते हैं। जो भी बजट होता है annual financial annual financial statement को क्या कहते हैं? बजट कहते हैं। ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है, शो करता है the receipt and payment of the government in the form of, एक तो ये तो रिसिप्ट बताता है और दूसरा है payment of the government. Government के रिसिप्ट को और पेमेंट को बताता है किसके फॉर्म में? कंटीजेंसी फंड के फंड के रूप में, पब्लिक अकाउंट के रूप में और कंसोलिडेटेड फंड के रूप में। कंटीजेंसी, कंसोलिडेटेड फंड और पब्लिक अकाउंट का जो आर्टिकल है आपका आर्टिकल 266 होता है और कंटीजेंसी फंड का आर्टिकल होता है 267 हो जाएगा, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, इनमें से किस खनिज द्वारा थायरॉक्सिन हार्मोन का संश्लेषण किया जाता है? तो आयोडीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इनमें से किस खनिज द्वारा थायरॉक्सिन हार्मोन का संश्लेषण होता है? तो आयोडीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा खेल ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों 2020 में नहीं खेला गया था? तो वुशु इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुश्ती खेला गया था, मुक्केबाजी खेला गया था, वार्तोलन खेला गया था। तो कौन सा गेम जो है ओलंपिक 2020 में नहीं खेला गया था? तो यह था आपका वुशु, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हॉर्नबिल उत्सव भारत के किस राज्य में संबंधित है? तो नागालैंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो हॉर्नबिल उत्सव जो है भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो ये हो जाएगा आपका नागालैंड इसका हो जाएगा। मोत्सु भी आपका कहाँ पे, मोत्सु जो आपका ये भी नागालैंड का है, और सेक्रेनी भी आपका कहाँ का है? तो आपका नागालैंड से संबंधित है सेक्रेनी। बिहार का छठ पूजा फेमस है, बिहार का छठ पूजा हो जाएगा। और कर्नाटक की बात करते हैं तो उगाड़ी फेस्टिवल जो है, उगाड़ी फेस्टिवल आपका कर्नाटका का हो जाएगा, और केरल का आपका ओणम हो जाएगा, तमिलनाडु का पोंगल हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत नाट्यम, भारतनाट्यम हेतु पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित प्रथम ट्रांस महिला इनमें से कौन सी है? तो आपका नर्तकी नटराज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पहली ट्रांसजेंडर जो जिसे पद्मश्री से पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, और किसके लिए? तो भारतनाट्यम के लिए, ये थी आपके नर्तकी नटराज। याद रखने वाली चीज़ है कि नर्तकी नटराज का जो संबंध है आपका भारतनाट्यम से संबंधित है, इनको पद्मश्री पुरस्कार मिला है और ये पहली जो है ट्रांस वुमेन है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक मात्रा में एस्कॉर्बिक एसिड होता है? तो सबसे अधिक एस्कॉर्बिक एसिड यानी विटामिन सी होता है आपका अमरूद में होता है। तो निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक मात्रा में एस्कॉर्बिक एसिड या फिर विटामिन सी होता है? तो अमरूद इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, Assam and the most of the peninsular state have moderate population density. Assam और जो भी आपका पेनिनसुलर स्टेट हो गए वहाँ पे क्या होता है, पॉपुलेशन डेंसिटी कैसा होता है, जो जनसंख्या घनत्व है वो आपका मॉडरेट होता है, थोड़ा सा मॉडरेट होता है। और सबसे हाई कहाँ पे होता है, प्लेन एरिया में होता है, प्लेन एरिया में सबसे हाई होता है और हिली एरिया में सबसे कम होता है। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार मानव की तस्करी, बेगार और अन्य प्रकार के जबरन श्रम को प्रतिबंधित करने में संबंधित है? तो ये आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आर्टिकल 23 और 24 में ये आता है। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार मानव तस्करी, बेगार और अन्य प्रकार के जबरन श्रम को प्रतिबंधित करने में संबंधित है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपका किससे है? तो आपका 23 और 24 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो आपका आर्टिकल 32 में आता है। धार्मिक स्वतंत्रता आर्टिकल 25 से 28 तक आता है। नेक्स्ट है, loudness of sound is proportional to the square of the amplitude of the vibration producing the sound. Simple सा जो है आपका लाउडनेस ऑफ साउंड जो है, लाउडनेस ऑफ साउंड किस पर डिपेंड करता है? तो आपका एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है। अगर हम बात करें पिच ऑफ साउंड जो है, पिच जो है आपका फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो याद रखिएगा लाउडनेस ऑफ साउंड जो है एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है और पिच ऑफ साउंड जो है आपका किस पे डिपेंड करता है, ये आपका फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। लेकिन जो लाउडनेस ऑफ साउंड जो है आपका एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पर डिपेंड करता है। तो लाउडनेस ऑफ साउंड जो है प्रोपोर्शनल टू the किसमें, square of the amplitude of vibration, तो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पर डिपेंड करता है loudness of sound. Doctor N Rajam जो है वायलिन के वादक के रूप में विख्यात है। तो याद रखिएगा एन राजम का संबंध किससे है, आपका वायलिन से संबंधित है। वायलिन से संबंधित कौन से है आपके, एन राजन का संबंध जो है वायलिन वादक है। फिर से देख लीजिए डॉक्टर एन राजम जो है आपका वायलिन वादक के रूप में विख्यात हो जाएंगे। और यहाँ पे बांसुरी की बात करते हैं, बांसुरी से आपका पंडित हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध जो है आपका बांसुरी वादक से, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया संबंध है आपका बांसुरी वादक से। अगर पंडित रविशंकर का संबंध किससे आपका सितार वादक हो जाएंगे। उसके साथ साथ आपका जो है तबला वादक कौन कौन हो जाएगा, अल्लाह रखा और जाकिर हुसैन हो जाएंगे। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से बक्सर के युद्ध का नेतृत्व किया था? तो हेक्टर मुनरो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो आपका सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। और इसमें जो है आपका इसको लीड कौन कर रहे थे अंग्रेजों की तरफ से? तो आपका हेक्टर मुनरो जो है लीड कर रहे थे। और लास्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किसे जो है 2021 में PETA Indian person of the year चुना गया है? तो आलिया भट्ट को चुना गया है। तो PETA Indian person of the year 2021 का चुना गया है आपको आलिया भट्ट को चुना गया है। और इस बार जो है 2022 में जो 2023 में जो पेटा इंडिया को चुना गया है वो आपका सोनाक्षी सिन्हा को चुना गया है। ये हमारा आज का सेट कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले सेट में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।